जो आपको स्क्रीन पे इमेज दिख रही है, जैसे कि मैक्रो शॉट, वो आपको खींचने के लिए कोई भी मैक्रो लेंस के बिना मोबाइल में तो आपको सबसे पहले अपने मोबाइल के प्रो मोड में आ जाना है। प्रो मोड में आने के बाद आपको सबसे पहले व्हाइट बैलेंस को ऑटो पर सिलेक्ट कर लेना है और फोकस को मिनिमम रखना है। और मैं अब रिकमेंड करूंगा कि आपके मोबाइल में जो इनबिल्ट प्रो मोड है उसको यूज करें, क्योंकि जो कई लोग में नहीं होता वो थर्ड पार्टी यूज करते, जिससे इतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता। और आपको shutter speed one by four thousand seconds कर देनी है, क्योंकि जो सब्जेक्ट होगा वो फास्ट मूविंग सब्जेक्ट हो सकता है, इसलिए हमें उसको फ्रीज कर देना है, इसलिए one by four thousand select कीजिए। और आईएसओ का फोर हंड्रेड कीजिए अगर आप आउटडोर में शूट कर रहे हैं तो। अगर आईएसओ फोर हंड्रेड से नीचे हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फाइव हंड्रेड से अप हो गया ना तो आपके इमेज में नॉइस आ जाएगा। और एक्सपोजर वैल्यू को आपको माइनस टू पॉइंट जीरो पे सिलेक्ट कर देना है। और इतने करने के बाद आपको इमेज क्लिक कर देनी है फोकस करके। और इमेज क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा पोस्ट प्रोसेसिंग के लिए उसको लाइटरूम में एडिट करना होगा। और लाइटरूम में एडिट कैसे करें वो जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.